Brought to you by 5paisa.com. Investing made easy and rewarding. Download the app now.
भारतीय रिजर्व बैंक ने शुक्रवार को नई क्रेडिट पॉलिसी के ऐलान में रेपो रेट में किसी तरह का बदलाव नहीं किया है, लेकिन इस बार लंबे समय के बाद RBI ने रिवर्स रेपो रेट में बढ़ोतरी की है। RBI के ऐलान के बाद रेपो रेट पहले की तरह 4% पर बरकरार है। वहीं रिवर्स रेपो रेट में 0.4% की बढ़ोतरी हुई है, जिसके बाद यह 3.75% हो गया है। हालांकि इस फैसले से इतना तय है कि फिलहाल लोगों के घरों की EMI में किसी तरह की बढ़ोतरी नहीं होगी। ये लगातार 11वां मौका है जब RBI ने रेपो रेट में कोई बदलाव नहीं किया है। इससे पहले रिजर्व बैंक ने आखिरी बार 22 मई 2020 को ब्याज दरों में बदलाव किया था। RBI गवर्नर Shaktikanta Das ने पॉलिसी दरों में बदलाव नहीं करने का फैसला करते हुए अकोमोडेटिव रुख बनाए रखने का भरोसा दिया है। RBI के ऐलान में महंगाई का साया भी लगातार मंडराता रहा। पेट्रोल, डीजल, सीएनजी समेत तमाम सामानों के दाम बढ़ने से RBI ने महंगाई दर के अनुमान में इजाफा किया है। नए अनुमान के मुताबिक 2022-23 में रिटेल महंगाई दर 5.7% रह सकती है। इससे पहले यह अनुमान 4.5% था। इसमें भी अप्रैल जून तिमाही में तो महंगाई आम लोगों को बुरी तरह से परेशान कर सकती है। इसके साथ ही महंगाई के अटैक से 2022-23 के लिए विकास दर का अनुमान भी RBI ने घटा दिया है। 2022-23 में RBI ने जीडीपी ग्रोथ के 7.2% रहने का अनुमान जताया है। इसके पहले 7.8% की विकास दर का अनुमान था। RBI ने यह अनुमान कच्चे तेल की कीमतों के $100 प्रति बैरल के रहने के हिसाब से लगाया है। यानी आगे आने वाले दिनों में ग्रोथ की रफ्तार पूरी तरह से कच्चे तेल की चाल पर निर्भर रहेगी।